Hello everyone, how are you? I hope you are fine. Welcome to my channel m sadique Ali. आज हम इस वीडियो में बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाले हैं। जैसे तो थंबनेल में देख कर के पता चल ही गया होगा कि आज इस वीडियो में क्या बताने वाले हैं। तो आज इस वीडियो में introduction बताने वाले हैं, जो कि इंटरव्यू के लिए कोई भी अगर ट्यूशन या स्कूल या कॉलेज आप पहली बार जाते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या बोला जाता है, तो यही बोला जाता है कि tell me about yourself, यानी अपना परिचय दे, अपने बारे में कुछ बताएं, अपना तारीफ करें। तो उस समय हम हिंदी में बोल देते फटाफट, मेरा नाम ये है, ये है, यहाँ से आए हैं, मेरा बैकग्राउंड ये है, वगैरह वगैरह। बट इंग्लिश में बोलने का बारी आ जाए तो बहुत सारा कन्फ्यूजन हो जाता है और बोलने में तकलीफ हो जाती है और वो यानी हिचकिचाहट हो जाता है, वहीं से रिजेक्शन शुरू हो जाता है। तो ऐसे यानी introduction बहुत ही कीमती चीज़ माना जाता है। कोई भी इंटरव्यूअर फर्स्ट ऑफ ऑल पहले आपसे क्या पूछता है, tell me about yourself. तो आज इस वीडियो में यही चीज़ बताने वाले हैं कि tell me about yourself किस तरीका से बताना चाहिए, कितना पॉइंट में बताना चाहिए, पूरा डिक्लियर करने वाले हैं और पूरा क्लारीफाई करने वाले हैं इसी वीडियो में। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड तक देखने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन बिल्कुल आपको वक्त पे मिल जाए। चलिए गाइस शुरू करते हैं बगैर ताखीर किए हुए, बगैर देर किए हुए। तो चलिए आज हम बताते हैं, आपको एक चीज़ नोट करना है, आपको कभी भी introduction देना हो इंटरव्यूअर के सामने या कॉलेज में या ट्यूशन में या कोई भी जगह पे, तो आपको चार पॉइंट को याद रखना है। कौन कौन सा पॉइंट है नोट करें, जैसा कि लिख रहे हैं। तो पहला पॉइंट है, पहला welcome lines बोलना। Welcome lines क्या है वो भी हम बताएंगे। तो पहला welcome lines बोलना। दूसरा है अपने बारे में योर सेल्फ, यानी अपने बारे में बताना, नाम वगैरह, एज वगैरह बताना। और तीसरा पॉइंट है अपना क्वालिफिकेशन बताना, जैसा कि देख रहे होंगे क्वालिफिकेशन पॉइंट बताना। और चौथा है अपने फैमिली का बैकग्राउंड बताना। और लास्ट में एक पॉइंट और होता उसको भी आप ऐड कर ले, जैसा कि लिखा हुआ है एंडिंग पॉइंट उसको बोलते हैं। तो एंडिंग पॉइंट में ज़्यादा कुछ नहीं करना, क्योंकि अगर introduction दे रहे हैं आपको एंडिंग पॉइंट ना होगा तो लोग यानी कुछ अलग ही समझेंगे कि लगता भूल गया या नहीं याद है। जैसा भी बोलेंगे strongest point my is a weakness is, दैट्स। अभी देखिए समझे नहीं समझे, तो इसमें आपको स्ट्रॉन्गेस्ट एंड वीकनेस निकाल करके लास्ट में आपको एंडिंग पॉइंट में that's all लगाना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं पहला welcome lines से। तो welcome lines में कब बो, क्या बोलेंगे कि यानी रिस्पेक्टेड, जैसा कि यहाँ लिखा हुआ, respected teachers, audience, parents and known and unknown friends, good morning all of you. I thank you for giving me this opportunity for say something, but first of all I would like to tell about your myself, so let's start. यही चीज बोलेंगे। अगर आप introduction कोई इंटरव्यूअर के सामने दे रहे हैं तो आपको ये सब बोलने की ज़रूरत नहीं है, जो लिखा हुआ ये चीज़ बोलने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ है I would like to introduce myself बोलेंगे, उसके बाद अपने बारे में बताएंगे। तो चलिए आज यानी बोर्ड पे जाकर के दिखाते हैं और लिख करके भी दिखाते हैं कि किस तरीका से बोलना चाहिए। चलिए गाइस लेकर जाते हैं बोर्ड पर। अब देखिए बोर्ड पे भी लिखा हुआ है, बहुत सारा लिखा हुआ है, एक एक करके हम आपको पढ़ पढ़ करके हिंदी भी बताते जाएंगे। लेकिन एक चीज याद रखना है, introduction खुद अपना बारे में प्रिपेयर करेंगे, ना कि यही सेम टू सेम लिखना। ये मेरा introduction है, आप अपना खुद से introduction प्रिपेयर करें, आप अपना नोटबुक निकालें, उसमें अपना introduction लिखें। आप इसी तरह लिख सकते हैं, बट अपना यानी खुद का क्वालिफिकेशन, नाम, एड्रेस वेड्रेस सब अपना चेंज करें और बाकी इसी तरह का लिखना पड़ता है। तो अभी तो हम बता, बता चुके हैं welcome lines, जैसे इससे अभी पीछे में बताए थे welcome lines बोलना है कब आप स्टेज पे है या कोई आप आपके सामने यानी बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, ऑडियंस बैठे हुए हैं, तब ये लाइंस बोलना है। लेकिन अगर इंटरव्यूअर है, आपके सामने इंटरव्यूअर खड़ा है या बैठ के है, तो tell me about yourself बोल दिया तो I would like to introduce myself बोलना है, बाकी और इसके बाद ये वाला पूरा डिटेल्स बता देना। तो पहला your self के बारे में, my name is Mohammad Sadiq Ali, I am 25 years old, I belong to middle class family and I belong to Padariya, यानी ये मेरा एड्रेस है, वो अपना एड्रेस आप अपना बता दें। पहला पॉइंट क्लियर, ये पॉइंट भी क्लियर, ये दूसरा पॉइंट भी क्लियर हो गया। पहला पॉइंट में क्या, welcome lines बोलना है, अगर नहीं है ज़रूरत तो वहाँ नहीं बोलेंगे। और अपना बारे में ये बताना ज़रूरी है, my name is ये, ये जो है अपना नाम बताएंगे, अपना उम्र बताएंगे, हो सके तो अपना पिताजी का भी नाम बता सकते हैं, my father name is जो नाम है वो आप बोल सकते हैं, लेकिन introduction अपने से ही प्रिपेयर करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहाँ से हिंट ले ले और समझे। अब तीसरा पॉइंट है यानी अपना क्वालिफिकेशन एज फार एज, ये बोलेंगे माई क्वालिफिकेशन is concerned, यानी जहां तक पढ़ाई का सवाल है, इसका हिंदी हुआ जहां तक एजुकेशन और शिक्षा का सवाल है, संबंध है, I have passed twelfth from B S E B board Patna. तो पहले एक याद रखना है, जो भी प्रीवियस हो पढ़ाई का क्वालिफिकेशन उसको पहले बता, और जो अभी करंट में कर रहे हैं उसको उसके पीछे बता। तो जैसे प्रीवियस हम ट्वेल्थ पास कर चुके थे तो I have passed twelfth यानी intermediate from B S E B board Patna. आप C B S E board हो या वेस्ट बंगाल का हो या मुंबई महाराष्ट्र का हो, कोई भी बोर्ड हो, आप यहाँ पर सेट कर दे। उसके बाद I am doing B S C from university of BG यानी बोध गया। आप जो भी चीज कर रहे हैं, आप अगर टेंथ पास किए तो यहाँ पर आप टेंथ बोलेंगे, I have passed tenth from B S E B board Patna, UP board, जो भी बोर्ड हो आप अपना यहाँ पर मेंशन करें। उसके बाद जो अभी यानी करंट में आप प्रेजेंट में कर रहे हैं वो बताएं, I am doing B S E या बी एस सी, या आप अपना इंटरमीडिएट बोले, I am doing intermediate from B S E B board Patna, UP board Patna, Maharashtra board, जो भी बोर्ड हो आपका यहाँ पर आप मेंशन करें। तो यहाँ अपना हम मेंशन किए हैं। उसके बाद I have completed diploma in computer. आपके पास अगर टेक्निकल हो या कोई और कंप्यूटर का यानी एजुकेशन हो तो वो भी आप मेंशन करते जाएं। और उसके बाद I want to become या बी एन इंग्लिश टीचर, आप अपना बारे में लिखे, यहाँ आप क्या बनना चाहते हैं। I want बोल करके I want to become या I want to be an engineer, a teacher, a doctor, जो भी बनना है आप यहाँ पर मेंशन करें। Because क्योंकि it is a respected job in society, क्योंकि ये यानी इज्जत वाला नौकरी है, सोसाइटी समाज में इज्जत देता है और यानी रिस्पेक्टेबल जॉब है, इसलिए मैं इंग्लिश का टीचर या टीचर बनना ही चाहता हूँ। उसके बाद आप अपना मेंशन करें, ये तीसरा लाइन भी आपका क्लियर हो गया। चौथा में आप क्या बोलेंगे, as far as my family background is concerned, कि मतलब जहां तक फैमिली परिवार का संबंध है कि मेरे पास पांच मेंबर, मैं अपने पास यानी पांच मेंबर हूं, अपने फैमिली में पांच ही सदस्य है, जिसमें my father is a mason, मेरे पिताजी एक राजमिस्त्री है। आप अपना बारे में मेंशन करें, किया है, इंजीनियर है, डॉक्टर है, टीचर है, जो भी हो यहाँ पर आप मेंशन करें। उसके बाद I like to play cricket and read English book, आप अपना बारे में मेंशन करें, जो भी आपका पसंदीदा चीज़ हो, आपका हॉबी हो, आप हॉबी भी बता सकते हैं। My hobby is playing cricket, hobby या लाइक एक ही हुआ, आदत या पसंद करता हूँ, दोनों का मतलब एक ही हुआ है। आप ये वाला भी पॉइंट बोल देंगे। उसके बाद आपका लास्ट में एंडिंग पॉइंट ज़रूर बोले और उसको बोल करके introduction आप खत्म करें। तो पहला, my strongest point is that I can learn from my atmosphere. अब इसका हिंदी हुआ कि मेरा यानी मजबूती है, मेरा पकड़ है कि कहीं से भी अपना माहौल से भी हम कोई भी चीज़ को सीख लेते हैं देख करके और सीख सकते हैं। और यानी कमज़ोरी मेरा है and my weakest point is that I believe in people so easily, मैं लोगों पर जल्द ही विश्वास कर लेता हूँ, कोई भी आदमी हो उस पर हमें विश्वास हो जाता है, ये वीकेस्ट पॉइंट। और लास्ट में एकदम मस्ट है दैट्स ऑल थैंक यू, ये आप बोल करके आप introduction को ख़त्म करें। तो इसी तरह आप introduction को प्रिपेयर करें as far as my family background qualification is इतना आपको बोलना है और यहाँ पर अपने बारे में मेंशन करें as far as my family background is concern, इतना बोल करके अपना फैमिली के बारे में मेंशन करें, स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट अपना मेंशन करें और यानी वीकेस्ट पॉइंट भी अपने से मेंशन करें, नाम वगैरह अपना से लेके। इसी तरह आप और भी introduction बढ़िया से तैयारी कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारा तरीका है introduction, तो जो इजीली हो आप वही भी इंटरव्यूअर को सुनाए, वही ऑडियंस को सुनाए। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक करें, शेयर करें और कोई गलती हो जाए, एक और बार बोलते हैं, कोई इसमें गलती त्रुटि हो जाए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन ज़रूर करें, इससे हमारा हौसला बढ़ता है और एक लाइक करने से मेरा हौसला अफजाई होता है और एक सब्सक्राइब आपका मेरे लिए बहुत ही कीमती चीज़ है। आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए समझ ले बहुत ही सक्सेस का एक एक सीढ़ी का यानी फासला है। तो आप प्लीज़ अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाएं, प्लीज़ यानी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक अगले वीडियो में एक नए लेसन के साथ, एक एडवांस चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप अपने परिवारों के साथ खुश रहिए और खुशियां बांटते रहिए। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।